Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपको राम कुमार वर्मा द्वारा लिखित पाठ महात्मा गांधी करवाने जा रही हूँ। महात्मा गांधी नामक पाठ राम कुमार वर्मा द्वारा रचित है। इसमें लेखक ने महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए असहयोग आंदोलन, उनके त्याग, समर्पण एवं जीवन दर्शन का अनूठा चित्रण किया है। इस पाठ में लेखक ने महात्मा गांधी जी ने जो आंदोलन चलाए थे, उन्होंने जो त्याग किया था, समर्पण किया था, उनके जीवन में क्या क्या हुआ था, उसके बारे में हमें बताया है। गांधी जी विश्व राजनीतिक आकाशीय मंडल में ध्रुव नक्षत्र के समान है। सन 1921 ईस्वी में नागपुर में अखिल भारतीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, जिसमें गांधी जी ने विदेशी शासन के विरुद्ध असहयोग का प्रस्ताव स्वीकृत कराया। इसके पश्चात संपूर्ण देश में असहयोग आंदोलन की लहर गूंज उठी। उन्होंने इस आंदोलन को देशव्यापी बनाने तथा मुसलमानों का सहयोग पाने हेतु तुर्की के खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया, जिसके परिणाम स्वरूप मुसलमान नेता शौकत अली तथा मोहम्मद अली गांधी के असहयोग आंदोलन में सम्मिलित हो गए। अब ये अलीबंधु खिलाफत आंदोलन के साथ साथ देश भर में असहयोग आंदोलन का भी प्रसार करने लगे। एक बार शौकत अली नरसिंह मध्य प्रदेश में आए। उन्होंने आयोजित महासभा में विदेशी सरकार को उखाड़ फेंकने का आह्वान किया। उन्होंने लोगों से सरकारी नौकरियाँ छोड़ने, वकीलों को वकालत बंद करने, स्कूली बच्चों को स्कूल से दूर रहने की अपील की। उन्होंने भारत के नैनिहालों से अपील की कि ऐसे कौन माई के लाल है जो कह सके कि हम कल से स्कूल नहीं आएँगे। यह बात सुनकर लेखक के मन में दृढ़ होने लगा। अत्यंत उन्होंने दृढ़ निश्चय करके स्कूल ना जाने की घोषणा कर डाली। अब यह सुनकर सभा में सन्नाटा छा गया, क्योंकि जिन्होंने ये घोषणा की थी, क्योंकि लेखक उस समय के डिप्टी साहब के लड़के, वकील साहब का भाई तथा स्कूल का सबसे मेधावी छात्र था। लेखक महात्मा गांधी जी के प्रति अटूट श्रद्धा रखते थे, इसलिए उन्होंने गांव-गांव जाकर खद्दर बेचा, प्रभात फेरियों में जाकर गीत गाए, चरखा चलाया। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में चोरा चोरी कांड के कारण महात्मा गांधी जी ने अपना असहयोग आंदोलन वापस ले लिया। सन उन्नीस ईस्वी में लेखक वर्धा में सेवाग्राम में गांधी जी से मिलने के लिए पहुंचे। वे श्रीमन नारायण जी के साथ उनकी सेवाग्राम कुटी पर पहुंचे। इस कुटी की दाईं ओर कस्तूरबा का निवास था। बा ने उन्हें अंदर बुलाकर कुछ शहद, छुहारे तथा मीठे फल खाने को दिए।
खाते पीते और बातें करते हुए साढ़े आठ से भी ज़्यादा समय हो गया। तभी वहाँ से वे गांधी जी से भेंट करने चल दिए। गांधी जी समय के बड़े पाबंद थे। उनका प्रत्येक मिनट का कार्यक्रम निर्धारित था। लेखक दस मिनट विलंब से उनके पास पहुँचे। श्रीमान नारायण जी ने लेखक का परिचय कराया कि वह इलाहाबाद विश्वविद्यालय में प्रोफेसर हैं। गांधी जी ने दस मिनट की देरी पर लेखक को लंबा भाषण दिया। उन्होंने कहा कि प्रोफेसर की दस मिनट की देरी से विद्यार्थी को दस घंटे देर होती है। जब किसी विद्यार्थी को दस घंटे देर होती है तो समाज दस महीने की देरी पर चलता है। दस मिनट की देरी पूरे देश को दस वर्ष पीछे ले जाती है। इससे लेखक को आजीवन अभूतपूर्व प्रेरणा प्राप्त हुई। गांधी जी ने समय को अमूल्य बताया। अब गांधी जी ने बताया कि दुनिया के जिन देशों ने प्रगति की, उन्होंने समय के क्षण क्षण को रत्न की तरह माना और प्रयोग किया है। जब भारत देश भी समय की कीमत पहचान जाएगा, तब हमारे देश को भी किसी तरह की कमी नहीं रहेगी। लेखक ने अपनी नैतिकता का परिचय देते हुए गांधी जी को अपना काव्य संग्रह चित्ररेखा भेंट किया। बापू ने संगीत की परिभाषा देते हुए लेखक को बताया कि जो स्वर हृदय से निकलता है, आत्मा से प्रफुटित होता है, वही संगीत है। अब लेखक को गांधी जी ने कहा कि जो स्वर हृदय से निकलता है, केवल वही आत्मा तक पहुँचता है और कोई भी संगीत आत्मा तक नहीं पहुँचता जब तक वह हृदय से ना निकला हो। वही संगीत है जो हृदय से निकलता है। गांधी जी ने उनके मिलने के समय को समाप्ति का संकेत किया तो लेखक श्रीमन नारायण के साथ उनकी कुटिया से बाहर चले गए। Thank you.